अंतराष्टी मानेवादिकार संगटन MST International ने कहा है कि अमेर्की राष्टपती बराक ओवामा अपनी भारत यात्रा के दोरान अपने देश की विवसाय घितों को बड़ा बात देते समय बोपाल गैस्त राजदी के बारे में बात करें गरतंत्र दिवसामारों में शरीक होने के लिए नियोता ना मिलने पर आम आदमी पार्टी के सयोजक अरविंद केजरिवाल ने नाराजगी जताई है वहीं बीजेपी का कहना है कि गरतंदे दिवस समारों में पूर्व सीम को बुलाने की परंपरा नहीं रही है लेकिन केजरीवाल चाहें तो उन्हें नियोता बेजा जा सकता है बीजेपी के राष्टी अध्यक्ष अमित्शा ने जनतापरवार के विले की कोशिच को अन्यतिक करार दिया है अमित्शा ने जदिव आरजडी कॉंग्रेस घटवंदन को अपवेत्र और अन्यतिक घटवंदन कहा कांग्रेस के वरिष्ट निता राजवबर ने आरुप लगाया है कि केंद्र में बीजेपी की सरकार की कतनी और करनी में अंतर है और एक विदेशी मेहमान की भारत यात्रा के दोरान देश के आकास को गिरवी रखा जा रहा है अमेरिकी राष्टपती बराक ओवामा का 27 जन्वरी को प्रस्तावित आगरा दोरा रद्ध हो गया है हम आपको याद दिला देएं कि ओवामा का उनकी पतनी मिशेल के साथ ताजमेल देखने जाने का कारिकिरम था मद्यप्रदेश के मुक्यमंत्री शिवरा सिंग चोहन ने प्रदेश सरकार को गरीवों के हित में काम करने वाली सरकार बताते हुए कहा कि प्रदेश में ऐसे सवी कानून बदल दिये जाएंगे जिनसे जनता को परिशानी होती है चुनाब आयोग ने आपके सायोजग अर्विंद केजरिवाल को उनकी इस टिपड़ी को लेकर फटकार लगाई जिसमें उन्होंने आरूप लगाया था कि भाजपा दिल्ली के कुछ हिस्सों में सामप्रदायक दंगे भढ़कार रही है बल्लेवाजी क्रम में चौते नम्मर पर उतरने के बाद बले ही विराट कोली का फॉर्म खराब हो गया हो लेकिन वेस्ट इंडीज के महान बल्लेवाज सर विव रिचर्ड का मानना है कि टीम को जरूद है तो उसे इसी क्रम पर बल्लेवाजी करनी चाहिए सुपरेस्टार सल्मान खान के साथ किक फिल्म में काम कर चुकी श्री-लंका की अविनेत्री जैकलिन फर्णांडिस का कहना है कि उनके साथ काम करने के बाद उनकी हिंदी में काफी सुधार आया है वाइट हाउस ने कहा है कि अमेरिकी राश्पती बाराक ओबामा के लिए गरतंत्र दिवस परेड में मुक्य अत्ति बनना और भारत के राश्चे दिवस अमारों को प्रतच्छ देखना अत्यंत सम्मान की बाद है